दोस्तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में जेट प्लांट को शेयर करूंगी तो अगर आपके जेट प्लांट की ग्रोथ रुख गई है पत्या पीली होकर नीचे गिर रहेंगे आपका पौधा एकदम बेजान सा नजर आ रहा है जो नई पत्या निकल रही है उ उसमें आने वाली नई पत्यां काफी बड़ी और चमकदार निकल कर आएं नमशकार दोस्तो आप सभी का अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है तो शेल ये दोस्तो वीडियो की सुरुआत करती हूं तो दोस्तो जेट प्लांट गुड लग प्लांट के नाम से भी ज जाना जाता है और जेट प्लांट जो है वो आउट्डोर और इंडोर दोनों ही जगों पर काफी आसानी से चल जाता है जेट प्लांट रात में कार्बन डायोकसाइट को एब्सॉर्ब करने वाला पौधा है इसी के साथ में ये काफी हार्डी पौधा होता है और जल्दी न खराब होने वाला पौधा भी माना गया है। साथिसाथ जैट प्लांट की आप एक छोटी सी कटिंग को किसी भी मौसम में बहुत आसानी से ग्रोः कर सकते हैं। इसके लावा बरसाथ के सीजन में जैट प्लांट की एक पत्ती से भी कि आप नया पौधा तयार कर सकते हैं साथी साथ जेट प्रांट को सुबे की 3 से 4 घंटे की धूप चाहिए होती है और 6 से 8 इंच के गमले में ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है इसी के साथ साथ जेट प्रांट को बहुत कम पानी की जरुरत होती है क्योंकि ये पौधा ए तरीके से ग्रोथ नहीं कर रहा है तो उसके पीछे कई रीजन हो सकते हैं जैसे कि पहला होता है कि जब मौसम में उतार चड़ा होता है तब भी जेट प्लांट की पत्यां पीली होकर नीचे गिरती है या फिर जेट प्लांट के पौधे को बहुत ज्यादा पानी या बहुत कम पानी मिल जाता है तो भी इसकी पत्या नीचे पीली होकर गिरने लगती हैं इसी के साथ गर्मी के मौसम में इस पौधे की ग्रोथ रुख जाती है और पत्या पीली होकर नीचे गिरने लगती है जो कि एक इसके साथ में समस्या होती है क्योंकि दोस्तों गर्मी के मौसम में जो सभी पौधों की तरीके से ये पौधा भी बहुत जल्दी जल्दी अपना भोजन बनाता है जिसकी वज़े से इसमें पानी के साथ साथ मिट्टी के जो पोशक तत्व होते हैं वो सब भी बाहर निकलते रहते हैं और उस मिट्टी में फिर पोशक तत्वों की कमी हो जाती है साथी साथ मिट्टी एलकलाइन हो जाती है जिसके कारण जो पौधा है उसकी रूट्स मिट्टी से पोशक तत्वों को अच्छी तरीके से नहीं ले पाती है और पौधे की पत्या पीली होकर नीचे गिरने लगती ह तो दोस्तों जैसे ही फरवरी का महीना लगता है तो ये भी dormancy period से बाहर निकल कर अपनी growth को start कर देता है और इस समय jet plant के उपर नई नई पत्या निकलने लगी है जो पुरानी पत्या है वो लगबग जड़ चुकी है तो अब ये वही समय है कि जब हमें अपने jet plant को ऐसी fertilizer देन हो चैने दोस्तों देखते हैं कि हमें अपने jet plant को कौन सी fertilizer देनी है तो चुकी jet plant एक पत्यों वाला पौधा है और जितनी भी पत्यों वाले पौधे होते हैं उन सभी को nitrogen की काफी जरुरत पढ़ती है तो जिन में सबसे अधिक nitrogen पाई जाती है ऐसे पौधों को वही fertilizer दी जा इस समय देने के लिए सभी प्रकार के पत्ती वाले पौधों के लिए तो लगबग दो मुठी के करीब आप वर्मी कमपोस्ट खात को ले ले और उसमें आप एक चम्मच फ्रेस चाई की पत्ती को मिला ले और दोनों चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स करके फिर jet plant की मिट पाई जाती है इसी के साथ में ये दोनों फर्टिलाइजर्स जो होती है वो और्गेनिक होती है अगर कम जादा कुछ हो जाता है तो पौधे पर उसका कोई फरक भी नहीं पड़ता है इसी के साथ में चाय पत्ती में एक टेनिन नमक एसिट पाया जाता है जिसकी वज़े से पौधे की पत्यों पर किसी तरीके की बिमारी नहीं लगती है साथी साथ जो पत्या नई निकलती है वो काफी साइनिंग वाली होकर निकलती है तो दोस्तों अगर इन दोनों फर्टिलाइजर्स का आप अपने पौधों पर महीने में एक बार इस्तेमाल करते हैं साथी साथ तीन से चार घंटे की सुबे की पौधे को धूब दिखाते हैं तो रिजल्ट के रूप में आप देखेंगे कि आपका जेट प्लांट काफी हरा भरा और घना है साथ में जो नई पत्या निकल रही हैं वो काफी साइनिंग वाली हैं और बड़ी पत्यां भी साइज में हैं उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करियेगा मिलती हूं किसी अगले वीडियो में किसी नई जयानकारी के साथ में तब- trape के लिए दोस्तो हैपी गार्डनिंग